Aatma Nirbhar Bharat की दिशा में रेलवे ने उल्लेखनीय काम किया है। खरीद में इंपोर्ट का जो हिस्सा है 2013-14 में 5.6% था, वो 2018-19 में घटकर 2.5% रह गया। Make in India policy के तहत तमाम कदम उठाए गए। Electric Locomotive कंपोनेंट्स की बात करें तो इसमें 95% हिस्सा भारत में ही निर्माण किया जाता है। साथ ही साथ indigenous train collision avoidance system भी देश में ही डेवलप किया गया है। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो Banaras Locomotive Works लिमिटेड ने 60 Diesel Locomotive को Sri Lankan Railway को एक्सपोर्ट किया है। और Electric Locomotive Production में अगर उत्पादन की बात करें तो उसमें 30% का इजाफा हुआ है। LHB coaches के प्रोडक्शन की बात करें तो उसमें 42% का इजाफा हुआ है। Axle capacity of Rail Wheel Factory उसको भी बढ़ाया गया है। साथ ही साथ हम कह सकते हैं कि मैन्युफैक्चरिंग ऑफ Track machine वो भी देश में शुरू हो गई है।
Aatma Nirbhar Bharat में इस साल में काफ़ी काम हुआ, जहां पे 13-14 में 5.6% सामान इंपोर्ट होता था भारतीय रेल के द्वारा, 19-20 में केवल 1.6% हुआ। जो Make in India policy DPIIT की उसको पूरी तरह से भारतीय रेल ने लागू कर दिया है। और जैसा कि मैंने पहले बताया कि indigenous train automatic train protection system है, हमने पहली बार इसको डेवलप किया। Exports की भी बढ़ोतरी कर रहे हैं हम। Banaras Locomotive Works, जिसका पहले नाम Diesel Locomotive Works होता था, ऑलरेडी उन्होंने Sri Lankan Railway को 7 लोको एक्सपोर्ट किया है और आने वाले दिनों में और भी ज़्यादा लोको और एक्सपोर्ट करने की योजना है। Electric Locomotive की जो प्रोडक्शन है वो 30% इंक्रीज हुई थी। LHB coaches का प्रोडक्शन पिछले साल 42% इंक्रीज हुआ था। Rail Wheel Factory में जो एक्सेल बनता है उसकी कैपेसिटी बढ़ा रहे हैं हम, एक सेकेंड यूनिट इंस्टॉल कर रहे हैं क्योंकि हमको एक्सेल इंपोर्ट करना पड़ता था। और ये जैसे ही ये यूनिट चालू हो जाएगी, इस वित्तीय वर्ष में चालू हो जाएगी, तो आने वाला वित्तीय वर्ष है, उसमें एक्सेल का इंपोर्ट बंद हो जाएगा। वैसे ही Rae Bareli में एक व्हील की फैक्ट्री Rail Ispat Nigam Ltd के साथ मिलके कर रहे हैं और जैसे ही ये फैक्ट्री चालू हो जाएगी तो व्हील का भी जो इंपोर्ट होता है वो भी बंद हो जाएगा। और ऐसे ही जो है Track machines की फैक्ट्री इंडिया में लग गई है, इंडिया में मैन्युफैक्चर होने लगा है। तो जो ये 1.6% इंपोर्ट हुआ था उसमें ये 3 मेजर कंपोनेंट थे।
एक्सिल, व्हील और ट्रैक मशीन, तो इसको हमने यहाँ पे भारत में बनाने का पूरा पूरा इंतजाम किया है। तो इस तरह से इंपोर्ट काफी हद तक कम हो जाएगा। जो लोको के कम 95% से ज्यादा इंडिया से ही सोर्स हो रहे हैं, तो इस तरह से ये धीरे धीरे इंपोर्ट जो है भारतीय रेल में ये एक तरह से बिल्कुल नेग्लिजिबल हो जाएगा, ऑलमोस्ट जीरो के बराबर हो जाएगा। ये कोच प्रोडक्शन प्रोग्रेस दिखा रहे हैं कि कैसे कोच प्रोडक्शन बढ़ता गया, स्पेशली जो पिछले तीन साल में आप देखेंगे तो 18 19, 19 20, 20 21 में किस तरह से कोच प्रोडक्शन बढ़ा है। और हम लोगों का प्रयास ये है, रेलवे का प्रयास ये है कि जल्दी से जल्दी सारे आईसीएफ LHB coaches में कन्वर्ट करें, इस तरह ये प्रयास है। जो नीचे का चार्ट है वो Rae Bareli की जो कोच फैक्ट्री है, मॉडर्न कोच फैक्ट्री, उसकी स्थिति ये दर्शाता है और जिसमें कि ये आप देख सकते हैं कि पिछले तीन सालों में 18 19, 19 20, 20 21 इसमें कितनी कैपेसिटी में कितना इजाफा हुआ है। और 14-15 तक का बिल्कुल कोच नहीं बनते थे, 13-14 में तो बिल्कुल ही कोच नहीं बनता था, बाहर से आईसीएफ से कोच ला के खाली असेंबल होता था। और 15-16 से शुरू हुआ और हम 20-21 पे जो इसकी इंस्टॉल कैपेसिटी है उससे करीब करीब दुगनी कैपेसिटी पे कोचेज बनाने लगे हैं। इसी तरह से ये लोकोमोटिव की भी वही कहानी है। तीन तरह के लोकोमोटिव, हज़ार एच पी, नौ हज़ार एच पी, ट्वेल्व थाउजेंड एच पी और तीनों तरह के लोकोमोटिव इंडिया में बनने लगे हैं। ट्वेल्व थाउजेंड एच पी का लोको एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में बनाया। ये एक बहुत ही सक्सेसफुल मॉडल है और इसको आईएसबी ने इस पे एक केस स्टडी लिखा था, हार्वर्ड बिजनेस स्कूल में इसकी पब्लिशिंग हुई थी और हार्वर्ड बिजनेस स्कूल और आईएसबी दोनों ने भारतीय रेल से अनुमति लेके अपने कोर्स कंटेंट में इस public private partnership case study को डाला है। एक मॉडल है जिसमें कि प्राइवेट इन्वेस्टमेंट के थ्रू बिल्कुल state of the art locomotives 12,000 HP की लोकोमोटिव्स यहाँ भारत में, 9000 एचपी का लोकोमोटिव इंडिया में हम बना चुके हैं। इस डिजाइन, इसकी डिजाइन में और इम्प्रूवमेंट करने के लिए और पैसेंजर ट्रेन्स हम चूंकि स्पीड अपग्रेडेशन करना चाहते हैं, 160 किलोमीटर से 200 किलोमीटर प्रति घंटा तक लेके जाना चाहते हैं, तो इसलिए एक हाई स्पीड पैसेंजर ट्रेन्स भी हम डेवलप यहाँ कर रहे हैं। तो 9000 एचपी का न्यू डिजाइन का फ्रेट लोकोमोटिव और 10,000 ऑब्लिक 12,000 एचपी का पैसेंजर लोकोमोटिव, इसके बारे में भी हमने काम शुरू कर दिया है। तो ये जो 2020 का साल था जहां बहुत ज़्यादा चैलेंजेस थे कोविड की वजह से, इस चैलेंजेस को अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट करते हुए जो हमारे भारतीय रेल के अधिकारी और कर्मचारी हैं, जो थोड़ा सा समय हम हमको मिला, पैसेंजर ट्रेनें नहीं चल रही थी, उसका पूरा फायदा उठाते हुए एक टेक्नोलॉजी में क्वांटम जंप लेने के लिए पूरा, और ये जो प्रयास इस साल में किया गया है इसके रिजल्ट्स बहुत जल्दी आने शुरू हो जाएंगे। और भारतीय रेल में जो नई नई टेक्नोलॉजी का इंडक्शन होना है और जिस तरह से ये प्लानिंग हुई है, आने वाले दिनों में भारतीय रेल का जो नेटवर्क है उसकी कैपेसिटी भी बढ़ेगी और टेक्नोलॉजिकली मॉडर्न होगा।